नमस्कार, मैं हूं प्रफुल्ल और आप देख रहे हैं Sky News Global. देश आजादी का amrit mahotsav मना रहा है। आजादी के 75वीं साल पे हर घर तिरंगा योजना की भी शुरुआत की गई है और हम आपके लिए लाए हैं भूले बिसरे स्वतंत्रता सेनानियों की कहानी, भूले बिसरे स्वतंत्रता के दीवानों की कहानी, जो आजादी में अपना सब कुछ कुर्बान कर दिया। आज ऐसे ही एक स्वतंत्रता सेनानी से आपका परिचय कराएंगे, तो वीडियो के अंत तक हमारे साथ बने रहिए। बनारस की धरती सिर्फ महादेव की देवभूमि नहीं है। काशी के 80 घाट की कहानियां ही सिर्फ प्रचलित नहीं है, बल्कि काशी की भूमि एक उपजाऊ भूमि है। बनारस की धरती से आजादी के परवाने पैदा हुए, आजादी के दीवाने पैदा हुए, जिनके सर पे आजादी का खुमार इस कदर चढ़ा कि अंग्रेजों से लोहा ले ली और देश को आजादी दिलाने के लिए अपना सब कुछ निछावर कर दिया। जिन्होंने देश की आजादी के लिए अपनी जिंदगियां दांव पर लगा दी, देश को आजादी दिलाने के लिए अपने जीवन का वो बहुमूल्य समय आजादी की लड़ाई में, या यूं कहें कि देश को आजाद कराने के लिए, लोगों को आजाद कराने के लिए अपना समय समर्पित कर दिया। Sachindra nath Sanyal भी ऐसे ही एक स्वतंत्रता सेनानी है। Sachindra nath Sanyal भारत की आजादी के लिए संघर्ष करने वाले प्रसिद्ध क्रांतिकारियों में से एक थे। उनका जन्म 1893 में वाराणसी में हुआ था। अपने अध्ययन काल में उन्होंने काशी के प्रथम क्रांतिकारी दल का गठन किया था। यह दल 1908 में गठित किया गया था। वहीं से उनको आजादी की लड़ाई में देशभक्ति की लगन लगी। पहली बार वह 1915 में बनारस कॉन्स्पिरेसी में शामिल हुए। उन्हें इस कांड के लिए काला पानी भेज दिया गया, लेकिन काला पानी की सजा भी उनके इस खुमार को रोक नहीं पाई। उनकी प्रॉपर्टी को ब्रिटिश सरकार ने कब्जे में ले लिया, लेकिन उनके साहस को कब्जे में नहीं ले पाई। वहां से आने के बाद 1924 में उन्होंने हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन किया। कहा जाता है जब भगत सिंह का परिवार वाले भगत सिंह के पीछे पड़ गए कि तुम शादी कर लो, तो भगत सिंह ने एक पत्र लिखा और उन्होंने सान्याल से सुझाव मांगा कि यार कुछ बताओ कि ऐसे समय में मुझे क्या करना चाहिए। ऐसे में उन्होंने कहा कि यार कोई सुझाव दो ताकि मैं इससे बच सकूं। सान्याल ने लिखा, विवाह करना या ना करना तुम्हारी इच्छा पर निर्भर करता है, लेकिन इतना जरूर कहूंगा कि शादी के बाद देश के लिए बड़ा काम करना तुम्हारे लिए संभव नहीं होगा। तुम परिवार से बंध जाओगे, परिवार के मोह माया में उलझ जाओगे और कोई बड़ा फैसला लेने से पहले तुमको बार-बार सोचना होगा और फैसला लेना कठिन हो जाएगा। Sachindra nath Sanyal ने देश के लिए अपने जीवन के 20 साल ब्रिटिश जेलों में गुजार दिए।
काकोरी कांड और बनारस कॉन्फ्रेंसी में भी उन्हें दो बार काला पानी की जेल भेज दिया गया और उन्होंने जेल की सजा काटी। 9 अगस्त 1925 को क्रांतिकारियों ने ब्रिटिश सरकार का ही खजाना लूट लिया। काकोरी ट्रेन डकैती जो हम जानते और सुनते हैं, इतिहास में दर्ज एक ऐसी कहानी है जिसमें सबसे बड़े डकैती को अंजाम दिया गया था। जर्मनी के बने चार माउजर का इस्तेमाल किया गया था इस काकोरी ट्रेन डकैती में। कहा जाता है कि इस माउजर को मंगाने के लिए सान्याल ने अपने एक मित्र को, एक अपने सहपाठी को तैराकी बनाकर जर्मनी भेजा था, जहां से इस माउजर को लाया गया था। यह मास्टर प्लान करने वाला कोई और नहीं था बल्कि सचिंद्रनाथ सान्याल था, जो काकोरी ट्रेन डकैती का प्लान तैयार किया गया था। और यही नहीं, ऐसे कई प्लानों को सचिंद्रनाथ सान्याल ने तैयार किया था और क्रांतिकारियों ने इसे अंजाम दिया था। बंगाल के विभाजन के बाद सान्याल ने भगत सिंह, chandrasekhar azad, बिस्मिल्लाह खां, अशफाकुल्ला खां जैसे क्रांतिकारी वीरों को एकजुट कर अंग्रेजों के खिलाफ जंग छेड़ दी थी। उस समय काशी क्रांतिकारियों का जमावड़ा स्थल बन गया था। क्रांतिकारी काशी को अपना घर बना लिए थे और उसमें सचिन नाथ सान्याल अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा रहे थे। क्रांतिकारियों को एकजुट कर रहे थे, एक से एक बढ़कर प्लान तैयार कर रहे थे। आजादी की लड़ाई में सब कुछ त्याग देने वाले सचिन नाथ सान्याल आजादी का मजा नहीं चख पाए, आजादी का जश्न नहीं देख पाए। आजादी से चंद साल पहले उन्होंने अपने शरीर को त्याग दिया। आत्मा उनकी परमात्मा से मिल गई। 7 फरवरी 1942 को गोरखपुर में अंतिम सांस ली। यानी देश की आजादी कैसे होगी, आजाद देश में लोग कैसे होंगे, सचिन नाथ सान्याल कुछ नहीं देख पाए, लेकिन अपनी वीरता की कहानी हमारे और आपके लिए छोड़ गए, जिसको हम आज याद कर रहे हैं। सचिन नाथ सान्याल को इतिहास के पन्नों में दर्ज तो किया गया, लेकिन कम जगह दी गई। लेकिन उनकी वीरता को शायद भुला पाना मुश्किल ही नहीं बल्कि नामुमकिन भी है। तो खैर, बने रहिए आप हमारे साथ, ऐसे ही वीर का योद्धाओं की कहानियां आपके से शेयर करते रहेंगे और सुनाते रहेंगे।